नमस्कार दोस्तों कुछ खोकर लोटे या ना लोटे लेकिन कर्म अवश्य लोटता है फिर चाहिवा अच्छा हो या बुरा नमस्कार दोस्तों राधे राधे स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल के विराशी फल में आज हम बात करने जारे कुमबराशी वालों के कुमबराशी वालों का दो जून दिन रविवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में इनके चीजों से सावधान रहना होगा और कुमबराशी वालों को आने वाले समय में वो कौन-कौन से खुशकवरिया मिलने वाली ह तो दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुम्ब राशी वालों का पारिवरिक जीवन कैसा रहीगा उनका बिजनस वैपार कैसा चलेगा उनका प्रेम संबंद कैसा रहीगा और साथ इसाथ उनका स्वास्ते कैसा रहीगा तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आज का संपून राशी फल बताएंगे अगर दोस्तो आपके भी कुम्ब राशी है तो इस वीडियो को पूरा देखे दोस्तो आज रविवार है सूरेदेव महराज का दिन है दोस्तो कॉमेंट में जैस सूर्यदेव महराज जरूर लिखना वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सस्क्राइब अवर्शे करें अब बात करते हैं दोस्तो आज के पंचांग की आज का पंचांग है दो जून दो हजार चौबीस दिन रवी बार आज की तीथी है एकादरशी आज का नशत्र है रेवती नशत्र है पच चल रहा है कृष्ण पच आज सूर्य उदाए होंगे सुबह पांच बच के तेईस मिन मिनट तक रहेगा अगर दोस्तो कोई सुबगाम करना है तो इसी समय आपके लिए सुब रहेगा और साथिसाद आज का सुब समय साम 5 बच के 24 मिनट से साम 6 बच के 19 मिनट तक दोस्तो आज आपका लखी नंबर है पांच और लखी कलर है हरा, अब बात करते हैं दोस्तो आज के चानक के नीती ग्यान में चानक के जी कहते हैं बोल कर ही नहीं बलकि इन तरीकोः से भी जता सकते हैं पार्टनर के लिए प्यार जी हाँ दोस्तों ध्यान रहे किसी भी रिलेशनसिप की पहचान असल में दुख के वक्त ही होती है खुशी में तो सब साथ देते हैं लेकिन अगर आप वाकई अपने पार्टनर से प्यार करते हैं तो उन्हें ये ऐसो सियोस दे कि आप मुश्किल खड़ी में भी कभी उनका साथ नहीं छोड़ेंगे या छोटी सी कोशिशे आप बिना लव यू कहे पार्टनर के दिल में अपनी जगा बना सकते हैं दोस्तों रिलेशनसिप को स्ट्रंग बनाने के लिए पार्टनर के साथ बातचीत के लिए वक्त निकाले जहां बोलने पर कम सुनने पर ज्यादा फोकस करे सुनने की आदत पार्टनर के प्रती आपकी रूचिय और अंडरस्टेंडिंग को दरसाती है अब बात करें दोस्तों आज के कुम्ब राशी फल के बारे में कैसा रहीगा आपका आज का दिन आईए जानते हैं तो दोस्तों इस राशी के बिवाहिज जाता को आज ससुराल पस्य धनलाब होनी की संभाव नै नया रूप रंग, नय कपड़े लत्ते, नय यार दोस्त आज का दिन आपका खास बना देंगी आपका होना इस दुनिया को आपके प्रिये के लिए रहने की काबिल बनाता है वो आपके लिए नहीं, बलकि आपके हिर्दय में रहते हैं आपके पास आज अपनी चम्ताव को दिखाने के मौके होंगी आज आपके पास खाली समय भी होगा और इस समय के इस्तमाल आप अपनी प्रेमिका को कहीं बहार ले जाने के लिए अथ्वा कोई डेट प्लैन करने के लिए कर सकते है दोस्तों, आपको आज माहसिक्सान्ति का भी एहसास होगा जब आप दोनों एक साथ होंगे और अगर थोड़ी सी कोशिश करें तो यहादिन आपके बिवाहिक जीवन के सबसे विशेश दिनों में से एक हो सकता है साथ ही आपको बताएं आपके प्रिये वैक्ति से मुलाकात आपके अंदर खुशी और ताजगी को भरतेगी जिस वज़ा से आप अपने कारियों पर भी ज्याद अइकागरता से ध्यान दे पाएंगे अपनी पिछली कुछ गल्तियों से सीख लिकर अपनी कार प्रनाली को और अधिक बहतर बनाने का प्रयास करें युवावर्ग ध्यान रखें कि आपकी लापरवाही की वज़ा से कुछ बनते हुए कारे में रुकाव अटा सकती है भैतर होगा कि अपने महातुपुन कारे को प्रात्मिक पर रखें इस समय कोई भी और अन्य कारे ना करें और जो भी कारे करें उसे करने से पहले उसकी रूप रेखा अवश्य बना ले कारे छेत्र में हर गतिवीद्य पर नजर रखें आपकी योजना लीख होने से आपके कारें में रुकावटे आएंगी और इसका क्रेडिट कोई और भी ले सकता है दामपत्य संबंधों में मधूर्था रहेगी प्रेम संबंधों को परिवार जनो द्वारा विवास संबंधी अनुमती प्राप्ते हो सकती है आज आपके सितार में पूनेता आर्थिक लाब के चांड से आपके लिए कुछ ऐसी स्थिति उत्वन हो सकती है जिन से आपको धन का लाव हो दोस्तों आज आप अपने परिजनों के लिए कुछ घरेलू सामान अथ हुआ आभुसनाद ही खरी सकते हैं पारिवारिक जीवन आज खुश्या देगा और परिवार के सभी लोग मिल जुलकर रहने में सच्छम रहेंगे दोस्तों परिवार वाली आज आपकी दिल खोल कर प्रसंसा करेंगे जिससे आपको आत्म संतुष्टी का एसास होगा और यह आपको अंधर से मजबूत भी बनाएगा दोस्तों ध्यान रहें आप आसानी से आगे होने वाली बातों का नुमान लगा लेते हैं आपकी संचार समतभी प्रभाव शाली और नजरिया खुला है इसलिए जो आप चाहते हैं उसके लिए बहुत महनत करें हमेशा गलतिया ढूनने की फिराग में रहने वाले आकरमक लोगों के साथ उलजने से बचें अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइब की आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आईए जानते हैं तो दोस्तों प्यार के मामले में आपका दिन बहुत अच्छा भी देगा और आपको सुकून भरे प्यार भरे उन पलों का अपने प्रेमिका के साथ बिताने का मौका मिलेगा जो आपने बिवाग के समय जीए थे दोस्तों आपका प्रेम आपको खुश रखेगा और उन्हें किसी भी तरह से तुक नहीं होने देने ये आप पर वहाँ विश्वास करती है आप भी उन्हें हर संभख खुश रखने के लिए प्रियास करे ताकि आपका प्रेम और आपका प्रेम जीवन दोनों हमेशा खुशियों से भरा रहे दोस्तों ध्यान रहे ये समय अपने रिष्टे में सकरात्मक प्रकृति के बदलाव की योजना के लिए बिल्कुल सही है आप इसे अगले स्थर तक ले जाने के लिए तयार हैं लेकिन पहल आपको करनी होगी आप सभाप एक रूप से मित्र भासी और सरमीले हैं और इसी कारण आपका साथी आपकी सच्ची भावना को समझ नहीं पा रहा और अधर में फसा हुआ है इसलिए बस अपनी दिल की बात सुने और सारा विश्वास आपके रिष्टों से गायब हो जाएगा आप बात करें दोस्तों आपके आज के व्यपार और केरियर की तो दोस्तों कारूबारियों को आज अपने व्यवार को दोबारा सोचनी की आवशकता है क्योंकि इस व्यपार में आपको आर्थिक मुनाफ़ होने वाल है अगर आप वैपार में अच्छा काम नहीं कर पा रहें तो एक बार सांती से बैठ कर सभी विश्यों का मुल्यांग कन करें अपने कर्मचारियों से इस संबंध में बाचीत करें और वहीं जो नौकरी करने वाले हैं वह अपने बौस के सामने अपनी बात को इस पश्ट रखें अगर आपको लगता है कि आपको महनत के अनुसार प्याज़ा नहीं मिल रहा तो आपको किसी भी सक्की आवशक्ता नहीं है दोस्तों आपका धैरे कर्तावर जिम्यदारी की अपनी भावना आपके रास्ते में आ रही सभी बाधाओं को दूर करतेगी तो दोस्तो ये था अज का कुम्ब राशी का राशी फन रोज की कुम्ब राशी देखने के लिए आप मारे चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन आल पर सिलेक्ट करें आपका दिन सुभू नमस्त दोस्तो राधिकिष्णा